बताएंगे, डंके की चोट पे खड़े होकर बताएंगे, मस्जिद के स्पीकर में खड़े होकर बताएंगे कि तुम।
इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इस काम को आगे बढ़ाने और अवेयरनेस फैलाने के लिए मुझे आप लोगों की सपोर्ट की ज़रूरत है। आप पेट्रियन, ONLYFANS या सिंपली Paypal के थ्रू सपोर्ट कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। आपकी सपोर्ट मेरे लिए बहुत मायने रखती है। हेलो एवरीवन, सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। जहां भी हैं उम्मीद करती हूँ आप लोग ठीक ठाक होंगे। मेरा नाम है महलीज और आप मुझे देख रहे हैं मेरे यूट्यूब के चैनल पर। आज का वीडियो मैं जो आपके लिए लेकर आई हूँ ये है मेजर gourav Arya का वीडियो और इनका चैनल THECHANAKYADIALOGUESHINDI, इसको कौन नहीं जानता है। तो ये आज बात कर रहे हैं जो टेंशन मालदीव के बीच में चल रही है और उसमें बताएंगे कि किस तरीके से उसमें चाइना का हाथ हो सकता है या हाथ है। तो मैंने पूरा वीडियो भी नहीं देखा है, मैंने आधी रिकॉर्डिंग कर ली थी, फिर वीडियो खराब हो गया। तो फिर मैंने कहा no Mahleej, you must not give up. तो मैंने कहा नहीं नहीं आज ही बनाना ही है वीडियो क्योंकि इट्स वेरी इंटरेस्टिंग। मगर वीडियो पे जाने से पहले इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आई थिंक इतना ही अभी के लिए। चलिए वीडियो को देखते हैं।
नॉट कि होंगे कि नहीं होंगे, तो क्वेश्चन इज कब होंगे। जय हिंद दोस्तों, मैं हूं मेजर gourav Arya और आप देख रहे हैं THECHANAKYADIALOGUESHINDI। इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। दोस्तों आपको पता है कुछ दिन पहले मालदीव्स में जो प्रोसिक्यूटर जनरल थे उनके ऊपर हो गया हमला। हमला हो गया, हथौड़े हथौड़े से मारा, पता नहीं क्या करा उसको, वो हॉस्पिटलाइज हो गया, कंधा वंधा उसका तोड़ दिया।
थोड़े से मारा
तो ये एक अटैक था पॉलिटिकली मोटिवेटेड कि भाई जो आप प्रो इंडिया प्रो इंडिया कर रहे हो ना कि भारत हमारा दोस्त है, भारत हमारा दोस्त है, ये ज्यादा मत बोलना वरना जान से मार देंगे। ठीक है दोस्तों, इब्राहिम सोले ने यह बोला है कि पॉलिटिकल अटैक्स इस किस्म के वायलेंस, पॉलिटिकल वायलेंस किसी भी डेमोक्रेटिक सोसाइटी के अंदर उसकी कोई जगह नहीं है। अच्छा, मैं थोड़ा सा क्या पॉलिटिक्स चल रही है मैं आपको बताता हूं, थोड़े थोड़े मैंने पीसेस में तो आपको समझाया, अब एक विस्तार से आपको एक समझाने की कोशिश करता हूं। दोस्तों ऐसा है कि जब से मालदीव्स आजाद हुआ है, मालदीव्स भारत के बड़ा क्लोज रहा है और भारत ने आपको पता है हर तरीके से मदद करी है। हर साल भारत के बजट में कई सौ करोड़, पता नहीं कितने रुपए, अब मैं डिटेल्स भी है मेरे पास, रिसर्च कर रखी है रिसर्च वालों ने, कि हर साल भारत Maldives को पैसे देता है।
मालदीव्स के लोग भी कह रहे थे कि India has been helping them a lot. मैंने काफी इंटरव्यूज देखे थे।
ये वन ऑफ नहीं, हर साल पैसे देता है मालदीव्स को, हर साल, every single year India gives money to the Maldives, और काफी समय से मालदीव्स की मदद करता आ रहा है। बीच में आता है चाइना। जो चाइना बीच में आता है, चाइना यह सोचता है कि यार ठीक है, भारत का जो रसूख यहां पे है वो बढ़ रहा है, हमें मालदीव्स में पहुंचना होगा। लेकिन क्यों?
कारण क्या है, मालदीव्स क्यों इतना स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट है चाइना के लिए? और ये जो मालदीव्स के अंदर ये मार पीट जूता लात चल रही है, ये चाइना ने करवाई है, लेकिन करवाई क्यों है? ऐसा क्या है मालदीव्स में ऐसे भैया कौन से हीरे जवाहरात जड़े हुए हैं उसमें, कितना परेशान हो गया चाइना।
हुँ। खूबसूरत जगह है ऐसे-ऐसे।
देखिए दोस्तों, अगर आप नक्शा देखेंगे और आप ये देखेंगे कि मालदीव्स है कहां पे, भारत का पूरा पूरा वेस्टर्न सी बोर्ड मालदीव से ऊपर दिखता है।
बहुत खूबसूरत है।
ये जो जहाज आ रहा है जिसको चाइनीज कह रहे हैं सर्वे वेसल, ये आ क्यों रहा है, इसका कारण क्या है आने का, इसकी मंशा क्या है वहां पे? ये बेसिकली एक स्पाई वेसल है, इसके अंदर लेटेस्ट रेडार्स हैं, सैटेलाइट से इसकी अपलिंक है, हर किस्म की टेक्नोलॉजी इसमें है कि आप पता लगाइए इस पूरे एरिया में, इस पूरे रेंज में ये पता लगाइए साहब कि भारत के नेवी के जहाज कहां पे हैं, एयरफोर्स के प्लेन कहां से फ्लाई करते हैं, उनकी पनडुब्बियां कहां कहां जाती हैं, कहां कहां पेट्रोलिंग करती हैं।
चीनी भी है ना बड़े तेज़ होते हैं ये लोग भी, I am telling you.
एक एक चीज के ऊपर Spying Maldives से बढ़िया जगह नहीं हो सकती स्ट्रेटेजिकली।
आप लोगों से कॉम्पिटिशन है इंडिया और चाइना।
दूसरी, भारत के बिल्कुल बगल में, क्योंकि भारत का ये नियर नेबर है, आप सोचिए आप जब भी जाएंगे, चाहे उसके पॉलिटिकल डिफरेंसेस ताइवान के साथ, मैं चीन की बात कर रहा हूं, चीन और ताइवान के जो भी पॉलिटिकल डिफरेंसेस हों, वन चाइना पॉलिसी हो कि एक्चुअली चीनी ये बोलने कि नहीं साहब ताइवान तो हमारा हिस्सा है और ताइवान बोले कि नहीं हम तुम्हारे हिस्से कोई नहीं, हम आजाद देश हैं, जो भी है, जो भी है, लेकिन वो चाइना का नेबर है, वो चाइना का पड़ोसी है।
दोनों टक्कर के हैं। का मुकाबला देखने में मज़ा आएगा।
और अगर भारत का वहां पे रुतबा बढ़ता है चाइना के अंदर, तो चाइना का गला सूखेगा। ये फैक्ट है। उस वही चीज, वही गेम चाइना भारत के साथ खेलना चाह रहा है कि बिल्कुल भारत का नियर नेबर है। अगर इमीडिएट नेबर नहीं है तो भैया नियर नेबर तो है ही। और यहां पे इंडियन नेवी की पूरी धाक है, तो चाइना अगर यहां पे बैठ जाएगा तो यहां से इंडिया को थ्रेटन कर सकता है। आप सिर्फ समुद्र में खड़े होकर थ्रेटन नहीं कर सकते ना, आपको लैंड बेस चाहिए जहां से आप अपने ऑपरेशंस लॉन्च करेंगे। चाइना उस चीज की तैयारी कर रहा है। और तीसरी चीज, जो ट्रेड रूट आते हैं, ये मैंने पहले भी समझाया था दोस्तों, जो ट्रेड के रूट आते हैं जहां से आता है चाइना का, अगर आप मैप देखेंगे तो चाइना का ईस्टर्न पार्ट है, यानी कि पूर्वी पार्ट है चाइना का। पूर्वी पार्ट दोस्तों वो है जहां पे चाइना की मैक्सिमम पॉपुलेशन है।
Wow! Look at that.
जो चाइना का पश्चिमी पार्ट है वहां पे पॉपुलेशन बहुत कम है।
यहाँ भी ऐसे ही हाल है, canada में।
मैं ये नहीं कह रहा कि लोग वहां पे नहीं रहते, मैं ऐसा नहीं कह रहा, मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि वहां की पॉपुलेशन काफी कम है। जो चाइना का बिजनेस है, चाइना की इकोनॉमी है, ज्यादातर ईस्टर्न पूर्वी तरफ से पूरी चाइना की चलती है।
हुँ।
वहीं पे उनके पोर्ट्स हैं, क्योंकि बाकी एरिया तो इनके लैंडलॉक्ड है, यहां पे इनके पोर्ट्स हैं, यानी कि पूर्वी तरफ।
हुँ। हमारा भी well West is busy too.
और इधर से सारे के सारे जहाज आते हैं। कहां से आते हैं? पूरा ये इंडोनेशिया और ये सब एशिया नीचे, हम जो कहते हैं ना मलाका स्ट्रेट्स, मलाका चोक की बात करते हैं, इंडियन नेवी वालों से बैठ के बात करोगे, they will talk about the Malacca choke, किस तरीके से वहां पे चोक कर देना है, चाइनीज का गला पकड़ के वहीं पे दबाओ, ये ज्यादा चू चू कर रहे हैं वहीं पे ठोको।
Hmm.
तो आप कभी बात करना है इन लोगों से, तब आपको पता लगेगा। मैं किसी दिन बैठ के आपको मलाका चोक इत्मीनान से समझाऊंगा। अब मैटर ये है कि वहां से जब इनके जहाज आएंगे तो कहां से आएंगे? फिर श्रीलंका से ऐसे घूम के जाना पड़ेगा। और श्रीलंका से जैसे ही आप घूमते हैं, सामने कौन सा देश पड़ता है?
This one, Maldives.
<laughs> Maldives.
ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे ये गेम चल रहा है मालदीव्स में कि मालदीव्स को कंट्रोल कौन करेगा। और जैसे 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 मोहम्मद मुइजू की कुर्सी गिरने वाली, ऐसा लग रहा है कि इंपीचमेंट हो रही है, ऐसा लग रहा है कि इतने सीट मिल गई, ऐसा लग रहा है कि इतने वोट मिल गए, अब ये लोग सब मालदीवियन डेमोक्रेटिक पार्टी को ले लो या डेमोक्रेट्स को ले लो, किसी को भी ले लो, जैसे जैसे पता लग रहा है ना कि मोमेंटम बिल्डअप हो रहा है इसको निपटाने का, वैसी वैसी चाइना ये सब पंगे खड़े कर रहा है सबके, इसको मारो, इसको पीटो, इसको धमकी के फोन। और बीच में चाइना ने एक और गिरी हरकत कर दी, मालदीवियन सोशल मीडिया पे ये चीज वायरल कर दी कि साहब मालदीव्स का एक जहाज था, उसको इंडियन नेवी ने अटैक कर दिया। क्यों कर दिया?
यार इंफॉर्मेशन ऐसे कैसे फैला देते हैं विदाउट एनी एविडेंस?
इंडियन नेवी क्या चाह, अब इंडियन नेवी मालदीव से लड़ेगी, ये इंडियन नेवी का हाल हो गए क्या हमारे, क्या मालदीव से लड़ेंगे? और क्यों लड़ेंगे यार? हम तो कहते हैं तुम्हारा प्रेसिडेंट पागल है और तुम्हारे चार पांच मंत्री पागल हैं, बाकी तो मालदीव दोस्त है हमारा। मालदीव का इतना पुराना रिश्ता हम कैसे तोड़ दें क्योंकि एक पागल का बच्चा वहां बन गया president?
लोग तो हर मुल्क में पागल होते हैं।
No, sorry, absolutely not. One mad man becoming the president of a country does not mean that we say that we have no uh, respect for that country or we have no relationship with that country.
hmm. तो देख लो।
We love Maldives, we love the people of Maldives. इस पागल के बच्चे को हटाओ, इसकी जितनी भी कैबिनेट है उसको निकालो, we are friends, कहानी खत्म, हमारी दुश्मनी थोड़ा ना मालदीव्स के साथ।
पागल के बच्चे को हटाओ। निकालो, निकालो।
अब ये कह रहे हैं, बिल्कुल सोशल मीडिया पे ये बात चल रही है कि भारत ने कर दिया, भारत ने कर दिया, भारत ने कर दिया। और ये सब चीजें मैं आपको बता रहा हूं, इसका मास्टर है चीन, मिस इन्फॉर्मेशन और डिसइन्फॉर्मेशन
वैसे इस चीज़ से मुझे याद ही आ रहा है कि अम, मैंने नोटिस किया है कि मैंने डिफरेंट कंट्रीज़ को इंडिया के ऊपर अटैक करते हुए देखा है। You know जब नुपुर शर्मा का केस हुआ तो सारी मिडल ईस्टर्न कंट्रीज़ चढ़ गई थी। ट्रूडो जो है अभी यहाँ canada पीछे पड़ गया था कि तुम लोगों ने सिख किसी खा खालिस्तानी को मार दिया है। फिर अभी किसी और कंट्री का भी मैंने सुना था जो इंडिया को बोल रहे थे कि ये हो रहा है। I have seen कि lot of attacks are going on India. Now it could be इस वजह से क्योंकि इंडिया में पावर आती जा रही है और जैसे-जैसे आपको लगता है ना कि आप फेमस होते जाते हो या पावर मिलती जाती है आपको, तो लोग उतने ही ज़्यादा आपके अगेंस्ट बोलेंगे, उतना ही आपको कमज़ोर करने की कोशिश करते हैं। And I find that that is happening slowly. I I just realize this अभी मुझे रियलाइज़ हुआ है कि यार ये तो एक ट्रेंड सा बन गया है। You know हर कोई एक टर्न ले रहा है। <laughs> फार्मर्स प्रोटेस्ट जब हुआ था तो कितना क्रिटिसाइज़ किया था इंडिया को and stuff you know specially Canada ने।
पे कर क्या रहा है चाइना, मैं आपको बताता हूं दोस्तों। दो तीन देश हैं जहां पे चाइना ने ये चीज ट्राई, ठीक है। अब मैं जाता हूं बांग्लादेश, एक मिनट के लिए मालदीव्स को छोड़ो और आप बिल्कुल ऊपर चलो ऐसे Bangladesh, let's go up to Bangladesh. आपको पता है बांग्लादेश में जो आज की सरकार है वो प्रो इंडिया सरकार है, शेख हसीना की जो सरकार है, Sheikh Hasina is the daughter of you know Bangabandhu, है ना? तो उनकी वो डॉटर है एंड शेख मुजीबुर रहमान ने अपनी जान दी थी, उसकी खुद की फौज ने उसको मार दिया था, उसने जान दे दी अपने देश के लिए। और ये सब जितना भी मैटर हुआ है ना, now the Bangladesh government is very close to the Indian government, the Indian government is very close to the Bangladesh government. लेकिन हुआ क्या है, बांग्लादेश के अंदर radical Islamist elements led by Jamaat Islami ये वही मुहिम कर रहे हैं वहां पे आज की तारीख में जो मालदीव में हो रही है, इंडिया आउट।
चलो। हर जगह पहुंच जाते हैं, हर जगह, हर जगह।
तो इंडिया इन कब है यार, जो इंडिया आउट, इंडिया इन तो होना चाहिए, आउट होना। भाई मैं आप
मैं कहती हूँ ये कोई आइलैंड ऐसा ढूंढ लो ना जहाँ इंसान नहीं हुआ है अभी तक, कहीं गया नहीं है, वहां पर भी आपको कोई ना कोई ना टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन पहले से निकलेगी वहां पे, और चाइनीज वहां निकलेंगे। I swear to God Indian भी निकल आएंगे। ये तीन चीजें आपको हर जगह मिलती है। मेरा जोक माइंड मत करना, मगर सीरियसली ऐसा लग रहा है कि मुल्क बाद में बनता है, ये पहले घुस जाते हैं। I don't even know. वैसे जमात इस्लामी is Muslim brotherhood मेरे ख्याल से, राइट? इंडिया में तो बैन होगा, uh, हमें भी बैन करना चाहिए, काफी मुल्कों में बैन है, हमारी तरफ बैन नहीं है। canada में एवरीबॉडी is welcome, जितने बड़े आप टेररिस्ट हो उतना बड़ा आपका welcome होता है। I am telling you it's the opposite.
आप मुझसे कह रहे हैं कि आप मेरे घर से निकल जाओ, मैं आपसे कह रहा हूं भाई मैं तो अपने खुद के घर में बैठा हूं, मैं तुम्हारे घर में गया नहीं, मैं आउट कैसे हो जाऊंगा? लेकिन आपने इंडिया आउट, इंडिया आउट, ऐसा होता है। मैं आपको बताता हूं, कुछ कुछ समाज होते हैं, कुछ कुछ सोसाइटीज होती हैं जहां पे दिमाग की कुछ कमी होती है।
कुछ कुछ होती है, कुछ कुछ होती है।
अब मैं आपको बताता हूं काम कैसे करती है ये दिमाग की कमी। ये कहती है कि आप कभी आप पाकिस्तानी यूट्यूबर्स, अब दो मिनट के लिए पाकिस्तान चलते हैं दोस्तों, मेरे साथ आप दो मिनट के लिए बने रहिएगा, पाकिस्तान चलते हैं, फिर मैं आपको समझाऊंगा स्टोरी क्या।
चलो गौरव जी, आपने पूरे साउथ एशिया की हमको सैर करानी है लगता है।
आपने पाकिस्तान कई यूट्यूबर ना इंटरव्यू करते हैं, सड़क पे चल रहे हैं, ये लोग सड़क कर रहे हैं, और ज्यादातर भारत टॉपिक होता है उनका। तो उसमें आप एक चीज देखिएगा, पाकिस्तानियों का जवाब है कि हमारा जो टैलेंट है, हमारी जो काबिलियत है वो भारत से कहीं ज्यादा है, लेकिन हमारे साथ कोई ना कोई गेम कर देता है यार। आप समझ रहे हैं? माइंडसेट, दिमाग, यानी कि हम में तो बहुत काबिलियत है, हम में बहुत काबिलियत है भाई, हम जैसा टैलेंटेड कोई नहीं है, हम जैसा जिसको कहते हैं कि बहादुर कोई नहीं है, हम जैसा कोई नहीं है, मतलब कि अल्टीमेट है हम लोग।
हाय,
लेकिन हमारे साथ साजिश हो गई यार, अब हम भोले इतने हैं, हम मासूम इतने हैं, हमारे चेहरे देखो, हमारे चेहरे से मासूमियत टपकती है यार, इतने शरीफ, इतने भोले लोग, हमारे साथ गेम हो गया।
तो है ना इनके अंदर टैलेंट तो है ना अंदर। ये सोच रखना कि <laughs> हम सबसे बेहतर हैं और रियलिटी कुछ और ही हो, ऐसा दिमाग रखना और उसको मेंटेन करना भी तो एक टैलेंट ही है ना। ये कोई और आपको करता हुआ दिख रहा है? नहीं ना। बहुत सारे लोगों को रात दिखेगी ना बाहर डार्क दिखेगा तो वो कहेंगे हाँ हाँ डार्क है। पाकिस्तानियों को ले जाओ बाहर और डार्क भी होगी ना, मौलाना कहेगा सुबह हुई भी है तो कहेंगे नहीं नहीं सुबह है। तो having that mindset is also a talent. समझा करें ना गौरव जी, I am Pakistani, मैं आपको समझा रही हूँ। This is exactly what it is.
क्या बेचता है हमारे सामने, यूं यूं इंडिया को गायब कर देते हैं हम। ये सारे पाकिस्तानी मानते हैं, इनके दिल में है कि हम इतने टैलेंटेड हैं।
मैंने अभी एक शॉर्ट भी बनाया है इस पे, देखना जरूर।
अभी कर कुछ नहीं पाए उस टैलेंट का जो सपोजिटली इनके दिल में है, मुझे नहीं पता, बट कहते हैं उसी प्रकार से वही गेम बांग्लादेश के अंदर साइकोलॉजिकल गेम खेला जा रहा है और वो साइकोलॉजिकल गेम मालदीव में खेला जा रहा है।
हम्म।
बांग्लादेश, पाकिस्तान, मालदीव्स, मैं आपको बताता हूं, देखिए तीनों एक तो इस्लामिक कंट्रीज हैं, आप इनका गेम समझिए।
चलो।
और ये जो कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज हैं ये तीनों देशों में चलती हैं।
खूब जमेगी जब मिल बैठेंगे दीवाने तीन।
बांग्लादेश की मैं बात कर रहा था, बांग्ला इंडिया हमारे देश में बहुत इंटरफेयर कर रहा है, ये एक बांग्लादेशी सोशल मीडिया पे बड़ा चलता है।
नैरेटिव है। पाकिस्तान से आया है नैरेटिव।
इंडिया हमारे देश में बड़ा इंटरफेयर कर रहा है। अब किसी से पूछ लो कि भाई कैसे इंटरफेयर कर रहा है, इंडिया ने क्या कर दिया?
हम्म।
नहीं कर रहा है ये जो
अच्छा, जब मैं पाकिस्तान गई थी ना 14 साल बाद, तो हर वक्त धमाके वमाके होते रहते थे, तो मैं फैमिली के घर के गई हुई थी, दोस्त की फैमिली के घर पे थी, तो मैं ऐसे ही पूछ रही हूँ, I was so naive at that time, मुझे कुछ पता ही नहीं था पॉलिटिक्स वगैरह का। तो मैंने कहा यार ये क्यों धम-, धमाके क्यों होते रहते हैं यहाँ पर, क्या? अरे वो अमेरिका करवा रहा होता है, तुमने देखा नहीं है जो ग-, जो बम फाड़ते हैं उनकी आंखें नीली नीली होती है, गोरा गोरा रंग होता है। मैंने कहा वो तो पठान भी होता है, पठानों के भी रंग गोरा होता है, you know what I mean. आ, नहीं, मगर इन लोगों के दिमाग में यही है कि हाँ वहाँ जब, जब कोई धम-, ध-, धमाका होता है तो इट्स इधर यूएस या इंडिया करा रहा है, इंडिया करा रहा है, सारा इंटरनली हो रहा होता है। This is all internal, इनका जितना ये मामला है
जो शेख हसीना है वो तो इंडिया के बल पे यहाँ के प्रधानमंत्री, शेख हसीना प्रधानमंत्री इंडिया के बल पे, इंडिया का इंडिया का इतना हो गया जो कहते हैं कि ताकत भारत की, भारत की इतनी ताकत हो गई कि किसी और कंट्री की जो कि सॉवरेन कंट्री है, जो कि सॉवरेन कंट्री है, उसका प्रधानमंत्री जब मन चाहे फड़का दे किसी और को बना दे।
वो तो है ना। यही तो, अम, ट्रम्प के साथ यही तो यही हुआ था ना, Russia ने जिताया है उसको।
मतलब is this what people are saying? But yes, this is exactly what people are saying.
ये भी एक नैरेटिव चल गया है ना, मेबी who knows, conspiracy theory.
और कर कौन रहा है वहां पे आपको पता है कर कौन रहा है वहां पे? कर रही है सब जमात इस्लामी। वही जमात इस्लामी जो जब ईस्ट पाकिस्तान था बांग्लादेश, वही जमात इस्लामी जिसने बंगाली इंटेलेक्चुअल मरवाए थे ऑपरेशन सर्चलाइट के तहत, यही जमात इस्लामी के लोग थे जो बताते थे कि उस घर में बंगाली प्रोफेसर रह रहा है, ये आजादी की बात कर रहा है, उसको मारो, उसकी बेटी का रेप करो। ये जमात इस्लामी वालों ने करा है। आपको मेरी बात अच्छी लगे या बुरी, बट फ्रेंड्स जमात इस्लामी का रोल था। Jamaat Islami is a pro Pakistani element inside Bangladesh.
हम्म।
एक और चीज, हाँ, बांग्लादेश पाकिस्तान से इकोनॉमिकली अच्छा काम कर रहा है।
हम्म, टका जो है वो
ये जो मैं आपको बातें बोल रहा हूं ना, ये बड़ी मतलब जिसको कहते हैं बैलेंस वाली बातें हैं दोस्तों, इसमें कोई राइट और रॉन्ग नहीं है कि आपका देश दोस्त है या दुश्मन है, ऐसा नहीं है। शेख हसीना ने रोक के रखा है लोगों को, कुछ रेडिकल एलिमेंट्स को। जब बांग्लादेश आजाद हुआ,
मगर बकौल इस्लाम औरत तो रूलर हो ही नहीं सकती है। हमारी तो अकल ही आधी होती है, हम कैसे रूल कर सकते हैं? हाँ, हमारे अंदर दिमाग ही नहीं होता। Hi, I love it when they are proven wrong. Mm, आ जाता है।
आपको पता है सबसे ज्यादा जो मुहिम चली थी पाकिस्तान बनने की, वो कहां से चली थी? सबसे ज्यादा जो आवाजें उठी थी वो पाकिस्तान बनेगा, ये कहां से आवाजें उठी थी?
बांग्लादेश से।
या that one, जिस इलाके को आज आप बांग्लादेश कहते हैं, वहां से मैक्सिमम आवाजें उठी थी, मैक्सिमम आवाजें उठी थी। They led the partition of Pakistan. क्या जब 1971 में ये पाकिस्तान से अलग हो गए तो क्या किसी ने भी ये बोला कि नहीं हम वापस हिंदुस्तान से मिलना चाहते हैं? नो, नहीं बोला ना, नहीं बोला।
नो। हुँ,
क्योंकि जो टू नेशन थ्योरी है वो बांग्लादेश में भी उतनी ही जिंदा है आज की तारीख में जितनी पाकिस्तान में जिंदा है। और उसी टू नेशन थ्योरी को लेके और उसी हिंदू हेट्रेड को लेके जमात इस्लामी जो है शेख हसीना की सरकार को पिन करते रहते हैं कि इंडिया इंटरफेयर कर रहा है, हिंदू इंटर-, इंडिया ने क्या इंटरफेरेंस कर दिया यार? और तुम अपने मुल्क को इतना मजबूत बनाओ कि कोई इंटरफेयर ना कर पाए। भारत कैसे इंटरफेयर कर लेगा कहीं पे?
हुँ।
भारत क्या कर, बांग्लादेश इतना बड़ा है, करोड़ों की उसकी आबादी है, बिलांद भर का मालदीव्स है।
वही भारत भारत है ना।
अगर कल मालदीव्स ये बोल ही देता है कि भाई आपकी फौजों को यहां से निकालो, हमें नहीं चाहिए, अगर अड़ जाता है तो भारत देर सवेर तो निकाल ही देगा वहां से फौज अपनी। हम थोड़ा ना गुंडागर्दी करके किसी को, हम चाइनीज थोड़ा ना है कि आपके घर में जबरदस्ती घुस गए। भाई आपको नहीं पसंद है बता दो, हम चले जाते हैं यार। It's not the case with us, we are respectable people.
hmm.
खानदानी लोग ऐसे नहीं होते यार। जब when you come to know you are not welcome, you leave यार। सिंपल सी बात है। That is the graceful thing to do. India will always do that. Chinese हैं, उनमें ग्रेस नहीं है, चाइनीज अड़ जाएंगे वहां पे। अच्छा,
हुँ।
जो पाकिस्तान में हुआ वो मैंने आपको समझा दिया दोस्तों। फिर मैंने आपको बताया बांग्लादेश में जो जमात इस्लामी, उसी टाइप की चीजें चल रही हैं आपकी मालदीव्स के अंदर। रेडिकल इस्लामिस्ट टिंज सोसाइटी में आ रहा है। ये मैं आपको पहले बता चुका हूं कि अगर आप पर कैपिटा की बात करेंगे, if you talk per capita, यानी कि पर हंड्रेड, दो इस्लामिक स्टेट के लिए जिहादी मालदीव्स ने भेजे हैं। ठीक है, पर कैपिटा की बात कर रहा हूं मैं, मैक्सिमम नहीं बोल रहा कि सबसे ज्यादा मालदीव से गए, मैं वो नहीं कह रहा, मैं कह रहा हूं रेशियो की बात कर रहा हूं मैं, पर कैपिटा सौ में से कितना, अगर आप एक सेक्शन लेते हैं कोई भी सौ का, आप एक सैंपल साइज लेते हैं और आप कहते हैं कि सौ का, अब बताओ कितने लोग गए इसमें से सौ में, तो मैक्सिमम दुनिया में मालदीव से गए हैं जिहाद लड़ने के लिए।
वाह!
यानी कि, अच्छा मालदीव की पॉपुलेशन बड़ी कम है, जाहिर सी बात है।
हाँ।
तो दोस्तों वहां पे ये इशू हो गया है कि ये जो रेडिकल माइंडसेट है इसको भी चाइना इस्तेमाल कर रहा है। चाइना कहता है कि देखो, चाइना का सिंपल सा फंडा है, हम तो अल्लाह को मानते ही नहीं, ना हम भगवान को मानते, ना हम जीसस को, हम तो किसी को मानते नहीं, हम तो एथीस्ट हैं, हम तो कम्युनिस्ट हैं, हम तो पैसे की बात करते हैं और हम आपसे मजहब की बात कर ही नहीं रहे, हम तो धंधे की बात कर रहे हैं, पैसा आपको भी चाहिए हमें भी चाहिए, कहानी खत्म।
वो तो एथियस्ट है। हुँ।
चाइना इस तरीके से अपने आप को प्रोजेक्ट करता है। भारत को लेके, भारत को लेके जब बातें शुरू हुई, मैं आपको बताता हूं, तो मालदीव से जो रेडिकल इस्लामिस्ट एलिमेंट है मालदीव्स के अंदर, राइट, इन्होंने राम मंदिर की भी बात करी है, इन्होंने बाबरी मस्जिद की भी बात करी, ये जिहाद की भी बात करते हैं।
हुँ। वो तो पूरे मुसलमान मुल्कों में हो रहा है, सारे ही मुसलमान मुल्क
तो आप एक कॉमनैलिटी समझिए, पाकिस्तान से बांग्लादेश और मालदीव्स, ठीक है, ये पूरा सत्ता बनता है ऐसे सेवन, पाकिस्तान, बांग्लादेश, मालदीव्स, जैसे सेवन बनता है ना इंग्लिश का, ये सेवन है भाई।
हुँ।
ये जो सेवन वाला मामला है ये आपको समझना पड़ेगा, इसमें रेडिकल इस्लाम का क्या रोल है, इस्लामिक स्टेट का क्या रोल है, अलकायदा का क्या रोल है, और ये चाइना भली भांति परिचित है इस चीज से। तो दोस्तों ये सारा का सारा गेम वहां पे चल रहा है और एक मुहिम चलाई जा रही है सोशल मीडिया पे लोगों को भड़काने की। पहले इन्होंने मुहिम चलाई थी India out, India out, India out, यही मोहम्मद मुइजू जो अभी प्रेसिडेंट बन रखा है, टी शर्ट वी शर्ट पहन के टूलता था। अब इन्होंने क्या मुहिम चलाई है कि भारत हमारे खिलाफ काम कर रहा है, हमारी नाव पे, हमारे एक, एक शिप पे, नेवी के शिप पे भारत ने, देखो ना, मैं मालदीव वालों को एक बात समझा रहा हूं, वी आर फ्रेंड्स भाई, हमने आपके ऊपर कोई अटैक नहीं करा, आप मानो। अगर भारत को अटैक करना पड़ता तो एक इन्फेंट्री ब्रिगेड काफी है मालदीव्स को टेक ओवर करने के लिए, किसी का बाप कुछ नहीं कर सकता। All you need to do is send one infantry brigade and that is the end of Maldives.
hmm. Such a small country, right?
हाँ ठीक है, बाद में यूएन आ जाएगा और देश आ जाएंगे, चूचू पूपू होगी, लेकिन fact of the matter is ये इतना आसान है भारत के लिए।
जगह है।
बट कभी हमने करा है ऐसा? कभी हमने किसी भी देश के लिए करा है यार, किसी भी देश के साथ करा हो? Never, we have never done it. तो फिर ये कहना, ये सोशल मीडिया पे चाइना के बेहेस्ट पे ये लोग फैला रहे हैं, चाइना के बेहेस्ट पे। आप मानिए जिस तरीके से मालदीव्स ने पूरे इस चीज को घुमाया है ना दोस्तों, कि नाव में मार दिया, ये मार दिया, बाद में उनके लोग कहते हैं नहीं इंडिया तो था ही नहीं, हमें तो इंडियन मिला ही नहीं था। लेकिन आप, आप बाद में प्रूफ देते रहो ना, आप प्रूफ देते रहो, कोई मान रहा आपकी बात? आप देते रहो प्रूफ, आप दस साल प्रूफ दे दो, जिसने मन में धारणा बना ली बना ली। और ये चाइना जानता है, सब चाइना करवा रहा है।
हुँ।
दोस्तों बजट था कल, और बजट में यह पता लगा है कि पिछले साल भारत ने 400 करोड़ रुपए मालदीव्स को दिए थे, बजट, बजटरी के 400 करोड़, लेकिन भारत ने टोटल खर्च करे 770 करोड़ मालदीव्स पे।
वाओ!
Wow.
समझिए, भारत ने अलॉटमेंट जो करा था, मैं कह रहा था ना हर साल भारत पैसे देता है, 400 करोड़ मालदीव्स को दिए, लेकिन भारत ने खर्च करे 770, 770 करोड़ भारत ने 2023 में मालदीव्स पे खर्च करे। 2024 में ये डेवलपमेंटल असिस्टेंस जो है 50% बढ़ा दिया गया, यानी कि 400 करोड़ से 600 करोड़ कर दिया भारत ने। भारत आज भी मालदीव्स को सपोर्ट कर रहा है क्योंकि भारत को पता है कि एक पागल का बच्चा बन गया है वहां का राष्ट्रपति, लेकिन fact of the matter is बाकी लोग अच्छे हैं यार, बाकी लोग खराब नहीं है।
हम्म।
हाँ, वहां पे रेडिकल इस्लामिस्ट एलिमेंट हैं, वहां पे कुछ पार्टीज हैं जो गंद मचाती हैं, लेकिन largely the Maldivians are good people, largely, and we must support the people of Maldives, and we have always supported the people of Maldives, and we will continue supporting the people of Maldives. 400 करोड़ से 600 करोड़ इसका कर दिया है। और ये जो डेवलपमेंटल असिस्टेंस है, ये ग्रांट इन एड है, लाइन ऑफ क्रेडिट है, कैपेसिटी बिल्डिंग है, टेक्निकल असिस्टेंस है, काफी चीजों में ये पैसा दिया जाता है मालदीव्स को और ये हर साल दिया जाता है। भारत के बजट का एक हिस्सा होता है मालदीव्स के लिए कि भाई हम एक हिस्सा मालदीव्स को देंगे, ठीक है जी। और इसके अलावा निर्मला सीतारमन जी का एक बहुत बड़ा बयान आया दोस्तों, मैं पढ़ के बताता हूं आपको बयान, ये सामने कागज पड़ा है मेरे। Lakshadweep will get undivided attention from government to improve its tourist infrastructure. अब सरकार ने बोल दिया है कि जनाब लक्षद्वीप के लिए एक अलग बजट है और 2024 से काम हो गया शुरू। लक्षद्वीप पे एक बजट सरकार ने बना दिया, वहां पे मंत्री को बोल दिया कि ये आपका पैसा है, आप जाओ लक्षद्वीप को चमका दो। अच्छा, काफी लोग लक्षद्वीप के लिए बोल रहे हैं कि नहीं वहां का जो इकोलॉजी है वो ठीक नहीं है और ये नहीं है वो नहीं है, उसमें ये दिक्कत हो जाएगी। Of course we'll keep in mind all those things यार, तो इतना नेगेटिव होने की जरूरत नहीं है, हर चीज में कीड़े निकालने की आवश्यकता आप लोगों को नहीं है। जो हो रहा है ठीक हो रहा है, जो हुआ वो भी ठीक था, जो आगे होगा वो भी ठीक होगा दोस्तों।
Hmm. Hey everybody, oh my God, मेरा दिमाग, okay everyone, hey मेरा दिमाग, मैं ज्योग्राफी में, hey what a video. मेरे I mean geography में मेरी दिमाग जो है ना इतना अच्छा काम नहीं करता था, तो गौरव जी ने घुमाया है ना यहाँ से मालदीव तो श्रीलंका, तो फिर पाकिस्तान, तो फिर बांग्लादेश, तो फिर इंडिया, तो फिर चाइना, तो फिर ताइवान। ओ my God. मगर एक चीज जो मैं कहूंगी कि आप देख रहे हैं ना कि सारी यानी ये कंट्रीज जो होती थी, मालदीव्स का उठा लो, अब मलेशिया हो गया, इंडोनेशिया हो गया, ये सारी कंट्रीज हैं, इनके बारे में इतना सुनने में नहीं आता because most of them were Buddhist before, तो I mean उनका कल्चर अभी भी थोड़ा बहुत है वहां पर, I am guessing. Um, I think कि ये कंट्रीज फिर भी थोड़ी सी, uh, so I think ये कंट्रीज थोड़ी सी फिर भी बेहतर थी, हैं, मगर आहिस्ता आहिस्ता अगर आप देख रहे हो तो जितनी भी कंट्रीज है, अब ऑफ कोर्स पाकिस्तान से जितना आप करीब रहेंगे उतना तो उनका असर आएगा ही। अब <laughs> इतनी दूर हम यहाँ canada में बैठे तो पाकिस्तान का असर यहाँ तक आ रहा है, इंग्लैंड में देखो पाकिस्तान का असर कितना है। तो I am just saying कि पाकिस्तान का असर तो खैर, you know this whole thing about terrorism और ये दहशतगर्दी फैलाना, तो ये वर्ल्ड वाइड इशू बन चुका है। और अगर आप देखो तो हर मुस्लिम कंट्री में से कोई ना कोई ऐसी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन बैठी है वहां पर, right? Islam, what is it, this Jamaat Islami is Muslim Brotherhood, it's from Qatar, Qatar से चलती है ये। uh, काफी जगहों पे बैन है, I think it's ban in Saudi Arabia, मगर canada में बैन नहीं है। यूएस में I think it's ban, I could be wrong, मुझे नहीं पता, मगर काफी कंट्रीज में बैन है, you know. Um, क्या कहना है, आई मीन जहां जहां ये आइडियोलॉजी जाती है वहां वहां लोगों को तबाह बर्बाद करती है। इसके ऊपर क्या बोलूं और, you know, I don't even understand. और China is going to use it. इनका जो जिहादी माइंडसेट है वो पहले अमेरिका ने यूज किया, फिर चाइना भी यूज करेगा, क्योंकि पागल है ना वो, भाई पागल है। हूरों के नाम पे जाके जो बंदा सिर्फ फट जाए, जिहाद के नाम पे जाकर अपने आप को फाड़ ले, उसको कौन नहीं यूज करेगा, उस आइडियोलॉजी को कौन नहीं यूज करेगा? तो ऑब्वियसली ये तो मरने के लिए तैयार है, ये तो पैदा ही मरने के लिए होते हैं। So obviously China is going to play its game, right? मगर एक मुझे जो मजा आता है ना देखने का, क्योंकि पाकिस्तानियों की उन्होंने जैसे कहा कि पाकिस्तानी सारा दिन सारा दिन ट्विटर की स्पेसेस में मैं बैठी होती हूँ, सुन रही होती हूँ। अरे भाई पाकिस्तानियों को पता नहीं क्या घमंड है, I don't understand कि घमंड आपको किस चीज का है। प्राउड टू बी पाकिस्तानी। आप बैठे हो canada में, आप बैठे हो यूके में, why are you proud to be a Pakistani? Pakistan ने आपको कौन से अंडे दे दिए जिसको आप प्राउड लेके बैठे हो? क्या करा क्या पाकिस्तान ने जिससे प्राउड हो, पहले ये तो बता दो। जितना नाच रहे हो, गा रहे हो और इतना प्राउड हो तो फिर पाकिस्तान में जाके रहो। But no, they are proud to be Pakistani. We are कटोरा लेकर आप हर जगह पहुंचे। तो एनीवे स्पेसेस में मैंने ये सुना है कि हर वक्त बैठकर इंडिया को बोलते रहेंगे, बोलते रहेंगे, इंडिया में मुसलमान पे बड़ा जुल्म हो रहा है, इंडिया में मुसलमान पे बड़ा जुल्म हो रहा है, बड़ा जुल्म हो रहा है, बड़ा जुल्म हो रहा है माइनॉरिटी पे। अरे भाई इंडिया की माइनॉरिटी जो अगर एक्चुअल माइनॉरिटी को देखा जाए, right, that is us Parsi Zoroastrian, भाई वो ज्यूज है माइनॉरिटीज, उन पे तो कभी नहीं सुनने में आता, उन पे जो है जुल्म हो रहा है। पारसियों को देखो कितना कमाते हैं, हम्म, कितना कंट्रीब्यूट किया उस कंट्री में, वो तो नहीं कभी हुए। I don't, I have never seen them Zoroastrian phobia, Parsi phobia चल रहा है। हम्म, ऐसे ऐसे यानी विक्टिम है ये कि, and now I am not saying कि अगर किसी के ऊपर होता है, कभी कभार मैं देख रही होती हूँ कि होता है।
एंड उसके बाद उस पर एक्शन लिया जाता है, राइट? इस तरह नहीं पाकिस्तान में जिस तरह हिंदू लड़कियों को उठा उठा के जा रहे हैं, आप लोग तो मानते ही नहीं हो कि हो रहा है, राइट? अगर वहां हो भी रहा है तो उसके पीछे कॉन्सिक्वेंस हो। जब काउ लिंचिंग के केसेस आए थे तो उन लोगों को पकड़ा गया था, उन लोगों को सजा दी गई थी। इट्स नॉट लाइक कि वहां पे सजा नहीं मिलती है। मगर मेरा क्वेश्चन ये है कि मैं, चलो मैंने मान लिया, मैंने मान लिया बहुत जुल्म हो रहा है आप लोगों को, मगर भाई जिस पे जुल्म हो रहा है वो लोग खड़े होकर लोगों के गले कैसे काट रहे हैं, पथराव कैसे कर रहे हैं लोगों पे, उनके मोहल्ले में लोग नहीं जाते, ये कैसी माइनॉरिटी? क्योंकि मैंने आज तक नहीं सुना कि पाकिस्तान में अगर आप हिंदू मोहल्ले से गुजर रहे हैं तो उन लोगों ने आप पे पथराव किया होगा, या पाकिस्तान ने कि, किसी हिंदू ने खड़े होकर किसी मुसलमान का गला काट दिया। नेवर, नेवर। ये थे मेरे थॉट्स थोड़े बहुत जो मैं बड़बड़ कर रही थी, but you know like I said कि ये आइडियोलॉजी जहां जाएगी वो तबाह बर्बाद कर देगी लोगों को, ना खुद जीना ना दूसरों को जीने देना। You know I just say live and let live. एक ही जिंदगी है भाई, उसको गुजार लो। यहाँ पर ये भी लड़ लड़ के खप जाना है तुम लोगों ने। एनी हाउ गाइस, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो इसको थम्स अप देना मत भूलना। नीचे मुझे कमेंट की सेक्शन में बताइएगा कि आपका क्या कहना है, what do you think about this whole thing, और आप क्या चाहते हो, चाहते हो कि मैं कोई और वीडियो है ऐसा जिसपे आप मुझे चाहते हो कि मैं रिएक्शन दूं। उसके अलावा यार आप लोग मेरी जो है शॉर्ट्स ही देख रहे हो, शॉर्ट्स में मौलवी हब वाले वीडियोस डाले, वो जल्दी से जाकर देखो, ओके। उसके अलावा अब आप हमको सपोर्ट कर सकते हैं OnlyFans, PayPal, Patreon and buy me a coffee पे। उसके अलावा पेटीएम के लिए भी आपको यहाँ पर लिंक मिल जाएगा। हमारी सब्सक्रिप्शन मेंबरशिप ऑन है यूट्यूब की, प्लीज मेंबरशिप ज्वाइन कीजिए। फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। एनीवेज गाइस, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।
के थ्रू सपोर्ट कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। आपकी सपोर्ट मेरे लिए बहुत मायने रखती है।